नमस्कार दोस्तों, आज हम कुछ अलग सा ट्राई करने वाले हैं। जब हमें कभी-कभी भूख लगती है, कुछ मीठा खाना होता है, कुछ ऐसा हमें टेस्टी चाहिए होता है, जैसे कि हमें केक चाहिए होता है या आइसक्रीम चाहिए होता है, तो हम ये डिश सर्व कर सकते हैं और ये रेसिपी भी ट्राई कर सकते हैं। डिश बहुत ही आसानी से बन जाएगी। यहाँ पे हमें खाली फ्रूट्स और custured की ज़रूरत है और ब्रेड भी सबके घर में रहते हैं और फ्रूट्स भी अब तक सबके घर में रहती है। तो चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम यहाँ पे थोड़ा तीन चम्मच हमें custured लेना है। custured में हमें दूध डाल देना है। दूध और custured को हमें एक दूसरे में मिक्स कर लेना है। दूध और custured का पेस्ट बन जाए तब तक हमें इसको मिक्स कर लेना है। अब हमें custured की पेस्ट को पेस्ट को साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में दो कप हमें दूध डालना है। आपको custured ज़्यादा चाहिए तो आप तीन कप दूध डाल दीजिएगा। अब हमने जो custured का पेस्ट बनाया था, अब हम उसमें डाल देंगे। और custured को हमें डालते ही तुरंत ही हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर थोड़ी देर भी हुई तो वो चिपक नीचे चिपक जाएगा। इस तरह से हमें उसका गाढ़ा पेस्ट बना लेना है। custured बनाते वक्त हमें गैस की थीम कम रखनी है। अगर आपको गैस गैस की थीम आपने ज़्यादा कर दिया तो नीचे बहुत जल्दी से चिपक जाएगा और वो पेस्ट अच्छे से नहीं बनेगा और वो कड़वा लगेगा। आप देख सकते हो दोस्तों कि हमारा पेस्ट अब धीरे धीरे से अच्छे से बन रहा है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी भी हमें जैसे आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप ज़्यादा चीनी डाल सकते हो, कम पसंद हो तो आप कम डाल सकते हो, क्योंकि हमें उसमें फ्रूट्स डालना, फ्रूट्स मीठे ही होते हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हमने यहाँ पे ब्रेड लिया है। ब्रेड के जो साइड में जो कवर है उसको हमें निकाल लेना है। इस तरह से हमें उसको काट लेना है। इस तरह से ब्रेड का हमें अलग भाग निकाल लेना है। हमें सिर्फ अंदर ही ब्रेड का अंदर का भाग ही यूज करना है। यहाँ पे हमने जो custured बनाया था वो अभी ठंडा हो चुका है, उसमें हम फ्रूट्स डालेंगे। जो फ्रूट्स आपको पसंद है वो आप यूज़ कर सकते हो। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हमें यहाँ पे एक बाउल लेना है। बाउल में ब्रेड डालना है। ब्रेड में हमारा जो गाढ़ा हुआ custured है वो ऊपर से हमें सर्व करना है, उसमें डाल दीजिएगा। जैसे हम सैंडविच बनाते सेम उसी तरह हमें ये करना है। स्टेप बाय स्टेप हमें वो custured डाल देना है। दोस्तों ये रेसिपी जब हमने ट्राई की तो बहुत ही बढ़िया लगी और बच्चों को भी बहुत पसंद आई। आप custured में चेरी डाल सकते हो, काजू बादाम भी डाल सकते हो, मनुके डाल सकते हो। इस तरह से हमें custured और ब्रेड का लेयर बना लेना है।
ये फ्रूट्स custured डालने के बाद हमें ये बाउल हमें फ्रिज में रखना है सेट होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाता है ना, बहुत ही बढ़िया लगता है। हम ऊपर से थोड़ा सा उसमें गार्निशिंग के लिए हमें उसमें बादाम डाल देना है। बादाम डालने के बाद हमें थोड़ा सा अनार डाल देना है। जब भी आपको केक खाने का मन हो या custured खाने का मन हो तो ये डिश ज़रूर बनाना बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हमें ये बाउल को आधे घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। यहाँ पे हमने ब्रेड को मिल्क ब्रेड इस्तेमाल किया था। आप आटा ब्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हो, जो दूसरा कोई सादा ब्रेड रहता है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। हमारा custured का ब्रेड सब रेडी हो चुका था, हमने उसको प्लेट में रख दिया है। इस तरह से वो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका था। दोस्तों, इसको आप custured फ्रूट्स केक भी बोल सकते हो, ये बहुत ही बढ़िया लगता है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।